तो अब कहीं ना-कहीं बाढ़ी है आफेस करक्षिट्फिकेशन का तो आइवीपेस क्लार्ड नोटिकेशन के अगर बात करें तो बहुत सारे से कैंडिडिट्ट भी जो होते हैं कि आपिएस कि अगर हम बात करें तो प्यू को बहुत कैंडिडेट लोग इग्नॉर करदें ठी भीटे पेजिए में इंटरेस्स बहुत कम लेते तो उनके ये भी पेजा बनता है कि अपना सीट पका कर सकते हैं तो आईए यहां पर बात करेंगे कि इसमें जिली टोटThis किया है ऑननेलग खब से होगा एक्जांडेट क्या होंगे मैंस पैपर कब होगा है अगर बात पिछले साल का तो पिछले साल की वैचनी सिसस बारहा सब्सक्राइब नेदijn करीब रहा था इस बार थोरे से जो है यहां पे वेकंस फोरे जादे देखने को बन सकते हैं ठीक है 15000 के तोरे सदीख के वन सकता है अब रहाetted स्टस्राइं को से सेस्ट सेफन सब्सकिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो eligible है एज और उनके को एजुकेशन क्वालिफिकेशन को फुल्फिल पूरा करते हैं तो ठीक है अब रहा बात एक्जाम डेट एक्जाम डेट जो है प्रिलिम्स का प्रिलिम्स की बात हो रहा है एक्जाम डेट कान कान से तारिक में 12 13 19 और 12 13 13 इसका पेपर होने वाला है दिसमबर 2020 में ठीक है वहीं बात करते मेंस पेपर कभ़ोगे तो चौइस जनवरी 2021 मेंसरे फेपर होगा जनवरी में चौइस तारीक और फानल रिजल्ट के अग्रम बात करते हैं एक अपरिल 2021 को इसका फानल रेजल्ट होगा ठीक है अब आते हिस च कितनी होनी चाहिए आपकी एज होनी चाहिए 20 से 28 साल ठीक है मिनिमम बीस और मैक्सिम अठाइस साल होने चाहिए बाकि जो है कि एज जो और अच्वता का का जिलोगत बात करते हैं जो मिनिमों का ठाइस साल होने चाहिए तो education qualification क्या होने चाहिए educational qualification के हम बात करते हैं तो इसमें कहा गया है कि जो candidate must possesses the minimum qualification of graduation in any discipline means कि graduation होना चाहिए कोई भी discipline से हो चाहिए arts हो commerce हो science हो या उसके equivalent जो भी हो ठीक है from a recognized university or any equivalent qualification recognized as such by the central government ठीक है एक important इसमें note कि जाए the candidates should have passed in English as one of the subject sse hse intermediate graduation level पे तो इन सारे format के में कहा गया है कि English जो होगा एक subject होना चाहिए उनको चाहिए उनको चाहिए वो बैटिक लेवल पर इंटर लेवल पर ग्राइशन लेवल में उनको किसी भी पूरे सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए जो इंग्लिस होना चाहिए ठीक चली अब बात कि इंपॉर्टन क्या है यहां से में जो کہ किसमें जो मिनिमुम क्या हो सकता है इसके बारे बात करेंस के हम देखेंगे मोरी सब्जेक्ट पूछा जाता है इंग्लिस लैंग इस ने मिरिकल माथ गत Only ृडimal воды इस सब्जेक्ट देखर-numeral abilities between equilibrium able इसे प्रेसी फार्टिशन मिलाकर सौ कोशन होते हैं 100 मांस के लिए होते हैं में एक इमपोर्टनीं चीज है कि 20 मिनट्स हर सेक्शन के लिए ठीक है मिलेगा मिन्स की 20 मिनट्स दैसे ही होते हैं यह सक्शन आप यहां पर दिया जाएगा चलिए अब इसके बाद इंपोर्टेंट क्या बनता है इंपोर्टेंट यह है कि डिटेल्स आप प्रिलिम्नरी एक्जाम एक्जामनेशन को हर लोग जानना चाहते हैं प्रिलिम्स का पेपर मैंने दिया तो भाई उसमें कितना कम लाना होदा कितना मिनिम्मम के जैसे कि maximum score 30 का होता है 30 का होता है और 35 का होता है ठीक है इंग्लेश 30 स्वारी यहां पर चीज़ुरिया पैंधिस ठीक है आप 335 कर लेंगे ठीक है मैं तैस्थ पैंतिस तो भाई इसमें क्या क्या होता है minimum जो कट अब बात करें यह प्रिवियस एर ठीक है यह दोजार ननी तो तो तीस में से कितना लाना होता है minimum 8 25 से या उससे ज्यादा ले आते हैं इसमें आप कॉलिफाइ कर जाते हैं तो आप कोई बात हैं यहां पर आप फेल कर जाओगे मिनसकि आप डिसकालिफाइ कर जाओगे यहां पर तेंट 7.75 minimum और maximum आपको में आपको लाने ही लाना है थीक है वहीजित खाइबिर्टिक पर तो 7.50 इसकी यह minimum cut of सिब्सक्राइब करना होगा कि सब्सक्राइब करना होगा जतने maximum आपको लाने होते ने तब बात यह होता है कि सिफ आपके अगर आठ साथ 15 साथ कितना हो गया बाइस लगभव पचीस 24 पचीस नंबर के आसपास में तो इससे बात नहीं बनेगा यह तो minimum है लेकिन maximum आपको करना होगा तो आए यहां पर प्रिलिम्स exam के बारे में कुछ करते हैं कि प्रिवेस यह का जो था कटफ जर्रल करिगर कितना कि थे तो इसके बारे में यहां पर डिसकर्स करते हैं जैसे आंज पर देखें 66.25 गया था असम का 63 बिहार का 65 चन्डिगट का 71 ठीक है वही बात करते हैं देली का तो देली का 71.75 गया था गोवा का 67 गुजरात का 27 सबसे कम ठीक है minimum हर्याना का 68.50 हिमाचल परदस का 62.25 वही बात करते हैं धारकन का 73 कनाटका का जो है से 53.25 सेकेंड जो है यहां भी minimum कह साकते हैं ठीक है करला का बात करें तो 73.5 मत परदस का सब्तर बात करें महारास्टा महारास्टा का 61.50 ओडिशा का 71.50 पंजाब का 66.25 राजस्थान का 71.25 महीं बात करते हैं तामिल लाडू का तो 57.75 चलंगानका 61 और उत्तर परदस का 68.25 तो अभी मैंने बात गया था कि minimum cut-off ठीक है minimum जो cut-off था लगबग 24 का सपास था लेकिन यहां पर आपको maximum कर ले होंगे maximum कितने करने होंगे यहां पर लगबग 70 अगर बात बन जागा लेकिन कुछ ऐसे हैं जहां पर 70-75 का सपास में लाने होंगे और यहां पर देख से तामिल लाडू हो गया ठीक है इन सब स्टेट में कुछ ऐसे स्टेट जहां पर आपको कम कटव में भी बात बन जाएगी जैसा कि आपको यहां पर कटव में बताएगा जै देखते हैं जैसे करनाटका हो गया ठीक है गुजरात हो गया तो इन सारे स्टेट इसमें कम कटव में भी बात बन जाएगा वहीं बात करते हैं जहां पर पेपर होता है जहां पर 70 करके आतेंं फाइनल सेलेकसिन अपाते हैं ठीक तरशेक्सियों और अक्रुटी सेенты L folk 10 आ Ugh अब है कि खी के मैंने प्रिलेंश जिर कर लित कर लिया इसके बाद किया इसके बाद में से पर आपको दे भी में क्या होता है आगे और में साथ मास करते है मास्य तो मेंज फेपर की स्मर्म द्रौट सहल समय नेयर tem Table के सुझन संट म यहां पर बात करते हैं तो यहां पे 190 कोस्चन ठीक है 200 मास के लिए और मिलते हैं अब कि मuciones का मिलते हैं जाने के बारे में जाने के बादय मेंस कज तो कि मिनिमिमों कजुझ कि घें । कि मात जाता है जाता है तो जसे देखिए यहां पर बात के जनरल फिलांसर जनरल एंड फिलांसर अवरनेस की बात कि तो पचास में से 10.25 वह ने चाहिए मिनिम्मम कटफ वहीं जनरल इंगलिस में सारे 12 में की बारा दोसम्रों पच्छास बेंगे तो इससे आपको लाने होगे तो दोसमें से सरी मिनिममम कटफ करने से पास मार तो से कम से कम लाने मैक्सिमट आपको जाने जाने टिक है थी काम आते तो वैसे डिसक्वालिफाई हो जाए पर अगर शाहए हो जाए इसमें आप रेखियों में 9.25 बाकिस हमें अच्छा-च्छा स्कोर इसमें अगर आपको हैं जाके 25 इसकोर है 30 इसमें स्कोर हैं अगर माल लिया के 40 का स्पास में तो ये तीन सेक्शन तो ठीक है है आपके त condemnail कम हो गया आप डिस्क्वालिफाय कर जाने ध्यान रखिए यह करो इसके वाद है आपको maximum a score कारें जिससे कि आपका फानड मीरेट्लिस में और फानड ज्यां कारी मिलेंगी कुछ अगर डाउट होगा ठीक है अगर कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछे यहां पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं ठीक है और इसके रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियो आने वाले कुछ समय के बाद कुछ दिनों के बाद तो आप लोगों मेंटेशन पर बने हैं नए जो जूर रहे हैं